देखिए, बीजेपी चेहरा बनाने के लिए तो खैर कंफ्यूज है ही, क्योंकि बिहार में जो उनका गठबंधन बनता हुआ दिख रहा है, सारे रिटायर्ड लोगों को उन्होंने ले लिया है, चाहे वो उपेंद्र कुशवाहा जी हैं, चाहे वो RCP SINGH है, सब अपने अपने सेक्टर में अब रिटायर हो चुके हैं। जनता इनके तरफ ना देखती है ना पूछती है इनको। मतलब इस्तीफा क्यों देना चाहिए? क्या जांच प्रभावित करने के लिए सीबीआई क्या बिहार सरकार के अंदर में आती है कि माननीय उप मुख्यमंत्री जी इस्तीफा दें? कि जो बच्चे पहले आ, पैसे की कमी के कारण आगे अपनी पढ़ाई को परसू नहीं कर पाते थे, आज वो अपनी पढ़ाई कर पा रहे हैं। सरकार न्यूज़पेपर के माध्यम से हमेशा विज्ञापन निकालती रहती है, इन्फॉर्मेशन देती रहती है कि कैसे इसमें अप्लाई करें, कैसे इम्प्लीमेंट करें और कब ये होगा।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Deswa News और मैं हूं आपके साथ दक्षा प्रिया। तो अभी हमारे साथ बात करने के लिए खास मेहमान मौजूद है। बता दें कि बिहार के CONGRESS के प्रवक्ता ADITYA PASWAN मौजूद है, एससी विंग के प्रवक्ता हैं और तमाम मुद्दों पर बात करेंगे क्योंकि सोशल मीडिया पर आजकल कुछ ज़्यादा ही एक्टिव ADITYA PASWAN जी हैं और तमाम जो जनता के मुद्दे हैं उन पर बातचीत करते हुए नजर आते हैं। तो शुरुआत पहले हम पॉलिटिक्स से करते हैं और उसके बाद बढ़ेंगे जनता के मुद्दों की तरफ भी। तो जिस तरीके से बीजेपी की अगर बात करें तो बीजेपी अब चुनाव आ रहे हैं, अभी चेहरा अभी किसी को भी बीजेपी जो है वो नहीं बना पा रही है, कंफ्यूज खुद में ही नजर आ रही है, इसको लेकर क्या कुछ कहेंगे?
देखिए, बीजेपी चेहरा बनाने के लिए तो खैर कंफ्यूज है ही, क्योंकि बिहार में जो उनका गठबंधन बनता हुआ दिख रहा है, सारे रिटायर्ड लोगों को उन्होंने ले लिया है, चाहे वो उपेंद्र कुशवाहा जी हैं, चाहे वो RCP SINGH है, सब अपने अपने सेक्टर में अब रिटायर हो चुके हैं। जनता इनके तरफ ना देखती है ना पूछती है इनको। तो पहला चीज़ ये है। प्लस अभी क्या है कि BJP is more into toppling governments, वो ज़्यादा अपदस्थ करने में विश्वास करती है, जनता के बीच जाकर के उसको मैंडेट नहीं मिलता रहा है। जितने भी राज्य आप हम पूरे देश में देख रहे हैं कि जो राज्य सरकारें हैं कैसे उसको टॉपल करके अपने ईडी, सीबीआई और आईटी के माध्यम से उन्होंने सरकारों को बदला है। बिहार में भी लगातार यही प्रयास भाजपा कर रही है और महागठबंधन में तो ऑलरेडी डिसाइडेड है किसके नेतृत्व में महागठबंधन चुनाव लड़ने जाएगी, लेकिन भाजपा की तरफ ये बिल, बिल्कुल भी नहीं है। वहाँ तो इतने सारे कंफ्यूज चेहरे हैं, लोग अलग रोज अलग अलग स्टेटमेंट आता है और अलग अलग तरह की बातें करते हैं लोग। तो ये जनता को समझना है कि किस और हमें जाना है, क्योंकि जो जो बहुसंख्यक जो चुनी हुई सरकार को लगातार वो बदनाम और अपदस्थ करने का प्रयास किया जा रहा है, ये एक गलत हमेशा चीज़ दो हज़ार सत्रह से ही यहाँ बिहार में हो रहा है। जब दो हज़ार सत्रह में ही महागठबंधन की सरकार बनी थी तो यही चीज़ उन्होंने किया था, तो तब तो वो सफल हो गए थे, लेकिन अब वो सफलता नहीं होगी क्योंकि लोग जान रहे हैं कि ये झूठ फैलाने का काम सिर्फ ये कर रहे हैं।
जी, बात करते हैं महागठबंधन को लेकर।
हम्म।
जिस तरीके से अभी आप महागठबंधन में हैं और आ, अभी जिस तरीके से देखा गया कि लालू परिवार के ठिकानों पर ईडी और सीबीआई की लगातार छापेमारी चल रही है, इसको लेकर के तमाम अब जो विपक्ष के नेता हैं वो अब इस्तीफे की मांग करते हुए नजर आ रहे हैं। tejashwi yadav से कह रहे हैं कि डेप्यूटी सीएम को इस्तीफा दे देना चाहिए, इस पर क्या कुछ कहेंगे?
मतलब इस्तीफा क्यों देना चाहिए? क्या जांच प्रभावित करने के लिए सीबीआई क्या बिहार सरकार के अंदर में आती है कि माननीय उप मुख्यमंत्री जी इस्तीफा दें? ये तो केंद्र की एजेंसी है, और अगर सीबीआई के पास, ईडी के पास या इनकम टैक्स के पास अगर साक्ष्य सही में है तो वो साझा करे सरकार, वो सर, जनता के साथ साझा करना चाहिए ना, ऑफिशियल स्टेटमेंट देना चाहिए। न्यूज़पेपर के माध्यम से दे देना कि इतना चीज़ पकड़ाया है या कैश पकड़ाया है, ये किसी को अपराधी होने का के लिए ये नहीं है, काफ़ी नहीं है ये, उसके लिए प्रॉपर जांच होनी चाहिए। तो जांच तो आप, ये केंद्रीय एजेंसी है, केंद्र के अंदर में है, तो इस्तीफा क्यों? आज जो इस्तीफा की इस्तीफा की मांग की जा रही है कि माननीय उप मुख्यमंत्री जी पद पर रहते हुए जांच को प्रभावित कर सकते हैं, तो मेरा ये प्रश्न है कि क्या सीबीआई राज्य सरकार के अंदर आती है या केंद्र सरकार के अंदर आती है? तो अगर केंद्र सरकार के अंदर आती है तो इस्तीफा देने का कोई औचित्य नहीं है।
तो देखिए, बात करते हैं पॉलिटिक्स की तो बात हो गई, राजनीति की तो बात हो गई, लेकिन उन मुद्दों पर भी आज हम लोग चर्चा करेंगे जिन मुद्दों के ऊपर किसी का ध्यान नहीं जाता, क्योंकि आप खासकर एक युवा नेता, युवाओं के बीच जो है उभरते हुए नजर आ रहे हैं। और लगातार देखिए क्या होता है कि स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड की सबसे पहले बात करते हैं, अवेयरनेस नहीं होता है, जो छात्र भी होते हैं उनमें भी अवेयरनेस नहीं होता है, जो पेरेंट्स उनके होते हैं उसमें भी अवेयरनेस नहीं होता है। इसका कारण ये होता है कि वो जो शिक्षा पाना चाहते हैं, शिक्षा लेना चाहते हैं, तो पैसे के अभाव में वो शिक्षा ले नहीं पाते, जबकि सरकार की तरफ से ये स्कीम है स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड का।
जी।
तो इस पर क्या कुछ अपनी राय देना चाहेंगे?
देखिए, बड़ा आपने एक अच्छा सवाल किया। अभी इसका क्लासिक एग्जाम्पल एक है कि जो जो बच्चियां बिहार सरकार प्रोत्साहन राशि दे रही है पचास हज़ार रुपये ग्रेजुएट होने पर, तो अभी भी डेटा जो आया है, परसों का डेटा मैं आपको बता रहा हूँ कि पचास हज़ार जो बच्चियाँ हैं उन्होंने अभी इसको अप्लाई ही नहीं किया है। तो उसका रीज़न क्या है? जानकारी का अभाव, वो जन, या तो जानकारी लेना नहीं चाहती, तो प्रॉपर चैनल के माध्यम से जानकारी लेना चाहिए, चाहे वो प्रोत्साहन राशि हो, स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड के माध्यम से जो लाभ मिल रहा है बच्चों लोगों को। ये इतना अभूतपूर्व कदम माननीय मुख्यमंत्री के द्वारा उठाया गया चीज़ है कि जो बच्चे पहले पैसे की कमी के कारण आगे अपनी पढ़ाई को परसू नहीं कर पाते थे, आज वो अपनी पढ़ाई कर पा रहे हैं। डिफरेंट प्रोफेशनल कोर्सेज में पूरे देश में बच्चे पढ़ रहे हैं, चाहे वो पैरामेडिकल है, डिफरेंट मैनेजरियल मैनेजरियल कोर्सेज है या उस तरह के कोर्सेज और भी हैं बहुत सारे, वो कर पा रहे हैं इसलिए कि सिर्फ स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड के माध्यम से उन्होंने वो फीस देना उनको पॉसिबल हुआ। और तीन हज़ार करोड़ रुपए का डिसबर्समेंट अभी तक बिहार सरकार कर चुकी है इस और और अभी इस साल, अभी आज की मैं आपको बता रहा हूँ बात कि कैबिनेट में ये अप्रूवल होने के लिए चला गया है कि इसकी इसका लिमिट को बढ़ाया जाएगा, जो चार लाख की लिमिट है ये बढ़ाया जाएगा, ताकि जो बच्चे आईआईएम, आईआईटी और मेडिकल कोर्सेज जो कर जो करना चाहते हैं, जिसकी फीस हाई होती है, वो भी कर सकें।
चार लाख के लिमिट।
तो इस चीज़ की जानकारी पूरे सभी छात्रों को लेना चाहिए और दुष्प्रचार में नहीं पड़ना चाहिए कि छात्र सरकार आपके लिए कुछ नहीं कर रही है। सरकार आपकी है, सरकार आपके लिए काम कर रही है, आप आगे बढ़िए, आप दो कदम आगे बढ़िएगा, सरकार ऑलरेडी चार कदम आगे बढ़ चुकी है, आपको लाभ लेना है।
जी, एस टी वाले जो परि छात्र हैं जो लगातार प्रदर्शन करते हैं उस पर बात करते हैं, वो लगातार अपनी मांगों को लेकर सड़क पर उतरते आए हैं और महागठबंधन में आप तो आपसे ये सवाल करना और भी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है।
जी जी।
तो लगातार उनका कहना है कि सरकार हमारी बातें नहीं सुनती।
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, ये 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 सब दुष्प्रचार है।
जी।
सब चीज़ प्रोसेस में है, चल रहा है। प्रोसेस को ना धरातल पे आने में समय लगता है। ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि एसटीटी वाले बच्चे जो हैं वो सड़क पे आए और लाठीचार्ज हुआ। उसके लिए उसके लिए सरकार ने अपना स्टैंड भी क्लियर किया है और कहा कि ये नहीं होना चाहिए था, ये दुर्भाग्यपूर्ण है।
एस टी जी।
तो ये बिल्कुल भी गलत है। धरातल पे आने में समय लगता है और बहुत जल्दी ही जो ये प्रॉब्लम उनका है, ये इसका सोल्यूशन निकलने वाला है।
अच्छा, एक चीज़ और पूछना चाहूँगी, जिस तरीके से आपने बताया अवेयरनेस की, जैसे हमने बात कही, अवेयरनेस के ऊपर हमने बात की, तो अवेयरनेस नहीं होता है तो कैसे छात्र जो है इस तरीके से अवेयर होने चाहिए इन सब चीज़ों में, जैसे स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड के माध्यम से उन वो पढ़ सकते हैं और इस इन तमाम बातों के बारे में वो कैसे जाने, एक बार वो भी आप।
इस, इसको देखिए, मैं कनेक्ट करता हूँ आपको, एक मुद्दा और है इसके साथ में जो मुख्यमंत्री जी के द्वारा ही स्टार्ट किया गया है, मुख्यमंत्री इंडस्ट्रियलाइजेशन योजना है, मुख्यमंत्री उद्यमी योजना बोलते हैं, जिसकी जिसका लाभ दो हज़ार बीस इक्कीस में काफ़ी लोगों ने लिया, पोल्ट्री के क्षेत्र में, फिशरीज़ में, एग्रो बेस्ड इकॉनमी जो है, एग्रीकल्चर बेस्ड इकॉनमी जो है, काफ़ी यूनिट्स नहीं आए स्मॉल स्केल इंडस्ट्री यूनिट्स जो होती हैं, प्लस उसका भी जो बजट है अभी इस साल 800 करोड़ का कर दिया गया।
हम्म।
लेकिन बहुत सारे लोग जो हैं उनको इसकी जानकारी नहीं है। तो दोनों चीज़ देखिए, जो आपका स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड का आपने बोला और ये जानकारी लोगों के पास नहीं पहुंच पा रही है, उसका बहुत बड़ा रीज़न क्या है कि आपके हाथ में जो स्मार्टफोन है, सब लोग चाहते हैं कि उससे ही सारी जानकारी मिल जाए।
हम्म। जी। जी।
सरकार न्यूज़पेपर के माध्यम से हमेशा विज्ञापन निकालती रहती है, इंफॉर्मेशन देती रहती है कि कैसे इसमें अप्लाई करें, कैसे इम्प्लीमेंट करें और कब ये होगा। तो लोगों को अपनी जानकारी के लिए, बच्चों को जानकारी के लिए और जो लोग नए स्टार्टअप्स में जाना चाहते हैं, रेगुलर न्यूज़पेपर देखना चाहिए।
जी।
सरकार के लिए पॉसिबल नहीं है कि अगर 100 चैनल्स हैं तो उसमें विज्ञापन दें इस चीज़ का। That is not possible and that is not going to happen. जो हो रहा है न्यूज़पेपर के माध्यम से, जो सरकार इंफॉर्मेशन आपको देने का प्रयास कर रही है, उस इंफॉर्मेशन को लीजिए, उसका लाभ उठाइए। सरकार आपके लिए काम कर रही है, दुष्प्रचार मत की पड़िए। जो आज जो विपक्ष के द्वारा जो दुष्प्रचार किया जाता है कि बिहार में कुछ काम नहीं हो रहा है, ये इससे बिल्कुल उलट ये सब चीज़ें हो रही हैं धरातल पर और सक्सेसफुली हो रही हैं, जिसका लाभ लोग ऑलरेडी ले रहे हैं। तो मैं आपके माध्यम से फिर और आजकल के बच्चों को और जो यंग एंटरप्रेन्योर्स जो हैं, जो इसका लाभ लेना चाहते हैं, उनको मैं बोलूँगा कि इसकी जानकारी लें। आप न्यूज़पेपर में नहीं भी जाना चाहते हैं तो मुख्यमंत्री उद्यमी योजना आप सर्च कीजिए, बिहार सरकार के वेबसाइट पे आपको सब कुछ मिल जाएगा। अप्लाई कीजिए, इम्प्लीमेंटेशन में लाइए।
जी।
सरकार आपके लिए काम करने के लिए बिल्कुल तैयार बैठी है और काम कर रही है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो ये थे हमारे साथ CONGRESS के प्रवक्ता हैं ADITYA PASWAN और युवाओं में उभरता चेहरा है और युवाओं के मुद्दे की बात इन्होंने की और बहुत ही बेहतर तरीके से समझाया कि जिस तरीके से जो छात्र होते हैं पैसे के अभाव में पढ़ नहीं पाते हैं, ज़्यादातर जानकारी भी नहीं होती है। स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड की खासकर बातचीत इन, इन्होंने की और क्या कुछ कहा इन्होंने वो आपने सुना। राजनीति पर भी हमने इनसे बातचीत की। आपकी क्या राय है ये भी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। Deswa News में फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहिए हमारे साथ देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए। धन्यवाद।
सिर्फ खबर दिखाना Deswa News का मकसद नहीं, Deswa News की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। Deswa News पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।